मॉडल है। लगभग इस गाड़ी को हमने अठारह थाउज़ेंड किलोमीटर एटीन थाउज़ेंड किलोमीटर इस गाड़ी को हमने लगभग लगभग चला लिया है। उसके अलावा क्या कुछ इस गाड़ी में प्रॉब्लम आ रही है, कैसा कुछ ओवरऑल इस गाड़ी का रिस्पॉन्स है, कैसा कुछ माइलेज है, और अगर आप दो हज़ार चौबीस पच्चीस में प्लान कर रहे हैं एक बहुत ही शानदार और बेहतर बाइक लेने का, तो क्या आप होंडा एस पी मूव ऑन कर सकते हैं नहीं? आज आपको हम इस वीडियो में इस पूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाले हैं। तो चैनल पर अगर पहले विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। इस वीडियो को बेहतर लोग शेयर करिएगा ताकि सभी को इन्फॉर्मेशन मिल सके। आप सभी की ऑल न्यू होंडा एस के बारे में देख सकते हो, चमचमाती हुई होंडा एस खड़ी है, एटीन थाउजेंड प्लस किलोमीटर चल चुकी है। और क्या कुछ प्रॉब्लम्स है, क्या कुछ कमियां हैं, क्या कुछ ओवरऑल इस गाड़ी का रिस्पॉन्स है, फुल इन्फॉर्मेशन आपको हम इस वीडियो में शेयर करने वाले हैं। तो वीडियो को आप तक जरूर देखिएगा। चैनल पर अगर पहले विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। चल चुकी है, जी हाँ, ये दिखा देता हूँ मैं आपको एक और मीटर कंसोल में भी। ये गाड़ी हमारी जो है वो लगभग लगभग अठारह हज़ार किलोमीटर चल चुकी है और एक बहुत ही बेहतरीन ये माइलेज भी दे रही है, sixty nine point five K M P का माइलेज दे रही है। और मैं आपको दिखा अठारह हज़ार एक सौ सोलह किलोमीटर चल चुकी है। तो क्या कुछ बड़ी कमियाँ आई, ओवरऑल कैसा कुछ रिस्पॉन्स है इस गाड़ी का, और अगर दो हज़ार चौबीस पच्चीस में प्लानिंग कर रहे हैं होंडा एस पी लेने का, तो होंडा एस पी आपको लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए, आज आपको इस वीडियो में इसलिए फुल इन्फॉर्मेशन शेयर करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप के आप एंड तक जरूर देखिएगा। चैनल पर अगर पहले विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि हम रोजाना आप सभी के लिए ऐसी लेटेस्ट कंटेंट कवर करते हैं और आप सभी को बाइक और स्कूटर की दुनिया से अप टू डेट रखते हैं। चलिए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस गाड़ी में क्या कुछ ओवरऑल कमियाँ हमें महसूस हुई। तो एक मैं आपको बता दूँ, जो उसका मीटर कंसोल है उतना एक्यूरेट नहीं है जितना इसे एक्यूरेट होना चाहिए था। एट दैट पॉइंट उतना एक्यूरेट नहीं है। तो थोड़ा मीटर कंसोल में कंपनी को इंप्रूवमेंट करना चाहिए, थोड़ा सा एवरेज वाली चीज़ें जो हैं और थोड़ा सा पेट्रोल वाला भी जो गेज मीटर है वो भी उतना एक्यूरेट नहीं है। थोड़ा बहुत एक्यूरेसी वाइज इसमें लैक आपको देखने को मिल जाता है। तो कंपनी का जो मीटर कंसोल है उसको थोड़ा और बेहतर कर सकती है ताकि और बेटर एक्यूरेसी देखने को मिल जाए। उसके अलावा इस गाड़ी के बारे में बात करूँ, गाड़ी का माइलेज बहुत ही शानदार है। अगर आप एक माइलेज फ्रेंडली बाइक ढूंढ रहे हैं, अगर आप चाह रहे हैं कि हमें 2024-25 में एक बहुत अच्छी माइलेज बाइक फ्रेंडली बाइक लेनी है, तो बिल्कुल इस गाड़ी का आपको 69.5 पी एल का माइलेज कंपनी मीटर कंसोल में शो कर रही है। मान लो मेरे को अप्रॉक्स पैंसठ तक का माइलेज मिला है, तो आप पैंसठ तक का माइलेज के लिए एक सौ पच्चीस सीसी की बाइक बिल्कुल कंसिडर कर सकते हो। ये देख लो 69.5 के एम पी का, जो कहीं ना कहीं बहुत अच्छी बात है। अगर इस सेगमेंट के हिसाब से बात करोगे 125 सीसी का यहाँ पे आपको बी एस एस कंप्लाइंट इंजन देखने को मिल जाता है। होंडा का बहुत ही भरोसेमंद इंजन है, 10.9 पी एस की पावर है, 10.8 न्यूटन मीटर्स का टॉर्क लगभग लगभग आपको देखने को मिल जाता है। तो पावर वाइज भी गाड़ी 125 सीसी पावर्ड है, तो उतना अगर आपको माइलेज देखने को मिल जा रहा है, जो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है इस गाड़ी के साथ। तो माइलेज वाइज आपको कोई भी इशू नहीं होने वाला है। आपको मैं बता दूँ एक सौ पच्चीस C C one of the most selling bike है होंडा एस पी आप सभी आज की डेट में। उसके साथ ही अगर हम बात कर लें इस गाड़ी के बारे में, तो इस गाड़ी का इंजन बहुत ही बेहतर है। जी हाँ, रिलायबल इंजन है, स्मूथ इंजन है, तो कोई भी आपको प्रॉब्लम इशू नहीं होने वाला इस इंजन में। इंजन बहुत ही अच्छा है, रीडिफाइंड इंजन है, बहुत अच्छा कंपनी ने इसे रिफाइन किया है और ओवरऑल जो रिस्पॉन्स इस गाड़ी का वो बहुत अच्छा है। पहले जो इंजन देखने को मिलता था उससे कंपनी इस गाड़ी के इंजन को और बेटर और स्मूथ कर दिया, इसलिए मैंने बोला ये रीडिफाइंड इंजन है।
उसके साथ अगर आगे बढ़ ले इस गाड़ी के बारे में तो अगर आपको स्पीड वाइज चलानी है, मान लो अस्सी, नब्बे, सौ चलानी है तो उसके लिए नहीं आपको। अगर नॉर्मल क्रूज़ करनी है पचास, साठ के आसपास तो उसके लिए बहुत ही बेटर है, दो लोगों को बैठा लीजिए, तीन लोगों को बैठा लीजिए, कोई भी इशू नहीं आने वाला। अगर आप सोचेंगे कि हम दो चार लोग और बैठा के गाड़ी चलाएँ तो उतना आपको बेटर रिस्पॉन्स नहीं मिलने वाला। गाड़ी सत्तर के बाद आपको मतलब सत्तर प्लस अब जहाँ जाएँगे, गाड़ी कांपना स्टार्ट हो जाती है। तो ये चीज़ आपको हमेशा दिमाग में अपने रखना है कि गाड़ी अगर हमको उस हिसाब से लेनी है कि हमको अस्सी, नब्बे, सौ चलानी है तो उस हिसाब से उतना बेटर आपको पकड़ नहीं मिलेगी। चला सकते हैं नो डाउट आप चलाने को इसको एक सौ दो, चार, पाँच भी ले सकते हैं, लेकिन जो उतना बेटर फील आना चाहिए, जो उतना बेटर रोड पर आपको प्रेजेंस आना चाहिए, वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, ये थोड़ी पुरानी वाली मॉडल, इसमें जो बैक का टायर इसमें थोड़ा पतला देखने को मिल जाता है। इसमें आपको अस्सी बाई सौ वाले टायर है, अभी जो नई वाली है नब्बे वाला है, उसमें आपको देखने को मिल जाता है। तो हल्का मोटा कर दिया गया है, बाकी ऐसा कोई डिफरेंस नहीं आया। थोड़ा बहुत माइलेज वाइज दो तीन किलोमीटर माइलेज का आपको कम देखने को मिल जाएगा उसमें। बाकी ओवरऑल रिस्पॉन्स जो है लगभग लगभग सारी चीज़ें सेम रहने वाली है। उसके साथ ही हम गाड़ी के बारे में बात कर लें और क्या कुछ हमें इस गाड़ी में कमियाँ ओवरऑल देखने को मिल जाए, तो थोड़ा बहुत कंपनी को ओवरऑल फीचर्स वाइज अपडेट करना चाहिए। ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जो कि बहुत बड़ा डिमांड है लोगों का, इस गाड़ी में जो मीटर कंसोल है उसको कंपनी थोड़ा टी एफ टी डिस्प्ले कर सकती है, एक इसमें न्यू मॉडल लॉन्च कर सकती है जो कि फीचर लोडेड मॉडल हो, क्योंकि लोगों को बहुत डिमांड है, इसमें एक फीचर लोडेड मॉडल देखने को मिलना चाहिए। जहाँ ही कंपनी थोड़े बहुत एलईडी इंडिकेटर्स आज की डेट में देख रहे हैं लोग फीचर्स डिमांड कर रहे हैं, लुक्स परफॉर्मेंस तो चाहिए लेकिन लोगों को उसके साथ फीचर्स भी चाहिए कहीं ना कहीं। तो कंपनी फीचर्स वाइज भी इस गाड़ी को बिल्कुल अपडेट कर सकती है, थोड़े बहुत और बेहतरीन इसमें कंपनी फीचर एड ऑन कर सकती है। बाकी आप इस गाड़ी को अगर नॉर्मल यूज़ के लिए लेना हो, सिटी राइड करना हो, तो बिल्कुल ये गाड़ी परफेक्ट है। ये सारी चीज़ें जो हमने एक्स्ट्रा लगवाई है, हैंडल बार, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो। बाकी हेडलाइट रिस्पॉन्स बात करोगे तो हेडलाइट रिस्पॉन्स ठीक ठाक है, फिफ्टी फिफ्टी हेडलाइट रिस्पॉन्स लेके चलते हैं, ना उतना बेटर है ना उतना ख़राब है। बाकी गाड़ी की लुक भी बहुत ही बेहतर है, लुक वाइज आपको कोई कमी महसूस नहीं होने वाली है। एक जो एक और बड़ा दिक्कत परेशानी जो मेरे को फेस होती है, वो कंपनी को यहाँ पे कुछ इंजन गार्ड प्रोटेक्शन देना चाहिए थी। हाँ ये देख सकते हो, यहाँ पे इंजन गार्ड को कोई प्रोटेक्शन नहीं है, इंजन काउल या इंजन गार्ड एक यहाँ पे प्लेट लगा सकती है नॉर्मल सा, ताकि जो हमारा इंजन है वो प्रोटेक्टेड रहे। कंपनी अगर प्रोवाइड करेगी तो कहीं ना कहीं वो बड़ा एडवांटेज हमें प्रोवाइड करने वाला है। गाड़ी थोड़ी गंदी है उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ, थोड़ा बारिश का सीज़न है, रेनी सीज़न है। बाकी गाड़ी के ब्रेकिंग वाइज बात करोगे, ब्रेकिंग वाइज ओवरऑल गाड़ी बहुत ही बेहतर है। ब्रेकिंग में आपको कोई भी कंप्लेन आपको फेस नहीं होने वाली है। ब्रेकिंग ओवरऑल गाड़ी आपको बहुत ही बेहतरीन निकाल के देने वाली है। तो ब्रेकिंग वाइज कोई भी इशू नहीं है, ब्रेकिंग गाड़ी की बहुत अच्छी है, आपको अच्छा खासा रिस्पॉन्स ओवरऑल इस गाड़ी के ब्रेकिंग से मिल जाता है। तो ब्रेकिंग वाइज आपको बिल्कुल हिचकिचाने की जरूरत नहीं है। अगर आप दो हज़ार चौबीस पच्चीस में प्लान कर रहे हैं एक बहुत ही शानदार बाइक लेने का 125 सेगमेंट में, जिसमें आपको माइलेज मिल जाए, साथ ही साथ आपको परफॉर्मेंस गाड़ी अच्छी निकाल के दे दे, तो बिल्कुल 125 सीसी की होंडा एस पी आप लोग बिल्कुल कंसिडर कर सकते हो। थोड़ा बहुत जो कंपनी को इंप्रूवमेंट करने वाली चीज़ें हैं वो मैंने आपको बता दी। थोड़ा बहुत मीटर में आपको लैग देखने को मिल जाएगा। लाइट ओवरऑल ठीक ठाक है, थोड़े फीचर्स वाइज लैक है गाड़ी। फीचर्स अगर टी वी एस राइडर या इसके आज की डेट में कॉम्पिटिशन की बात करोगे तो एक्सट्रीम आ चुकी है, तो उन सब अगर कॉम्पिटिशन की बात करो तो कहीं ना कहीं कंपनी को इसको अपडेट करना चाहिए। बाकी अगर आज की डेट में प्राइसिंग की बात करें तो इसकी ड्रम वेरिएंट जो है वो लगभग लगभग एक लाख पाँच हज़ार के आसपास कॉस्टिंग करती है। इसकी जो डिस्क वेरिएंट है वो लगभग लगभग one lakh nine thousand ten thousand की रुपीज़ के आसपास कॉस्टिंग करती है। हर सिटी हर स्टेट में थोड़ा बहुत प्राइस डिफर कर सकता है, तो आप लोग अपने नियर बाई शोरूम में बिल्कुल कॉन्टैक्ट कर सकते हो।
बाकी इस गाड़ी में एक जो और थोड़ी बहुत लगी, वो इसका थोड़ा बहुत गियर फंसने का इशू आ जाता है कभी भी। बाकी गाड़ी बहुत अच्छी है, कोई भी आपको ऐसा कंप्लेन इस गाड़ी से फेस नहीं होने वाला है। बाकी कंपनी को इस गाड़ी के ओवरऑल जो फीचर्स है, उसको थोड़ा अपडेट करना चाहिए, ताकि फीचर्स वाइज गाड़ी अपडेटेड है फीचर्स वाइज कोई भी दिक्कत परेशानी ना आए। बाकी आप सभी में कोई भी प्लान कर रहा है तो चौबीस पच्चीस में इस गाड़ी को लेने का तो बिल्कुल इस गाड़ी से जा सकता है। One of the best bike है, अगर हम एक सौ पच्चीस सेगमेंट की बात करें तो एक सौ पच्चीस सेगमेंट में गाड़ी ओवरऑल फीचर लोडेड गाड़ी है। तो फीचर्स वाइज आपको कोई भी कमी महसूस नहीं होने वाली, बहुत ही बेहतरीन और शानदार ओवरऑल इस गाड़ी फीचर्स नो मिल जाते हैं। तो बिल्कुल आप 2025 में अगर प्लान कर रहे हैं एक बहुत ही शानदार बाइक लेने का तो आप लोग इस गाड़ी को जरूर कंसिडर करिएगा। एक बहुत ही बेहतर और बहुत ही शानदार ऑप्शन कंपनी आप सभी के 2025 में पेश कर रही है, जहाँ के आपको एक बहुत ही बेहतर लुक देखने को मिल जाता है। बहुत ही शानदार ओवरऑल मीटर कंसोल सेटअप है, थोड़ा फीचर्स वाइज कम है लेकिन बहुत अच्छा है। इसके जो बड़े एडवांटेज इस गाड़ी को आप ले सकते हो, सबसे बड़ी बात गाड़ी का mileage, mileage one of the best mileage इस सेगमेंट की अगर हम बात कर लें, इस सेगमेंट में वन ऑफ द बेस्ट गाड़ी आपको माइलेज निकाल के दे, साठ प्लस भी अगर आपको गाड़ी माइलेज निकाल के दे तो कहीं ना कहीं बहुत अच्छी बात है इस गाड़ी के हिसाब से बात करेंगे। एक सौ पच्चीस इस सेगमेंट में अगर गाड़ी आपको सिक्सटी प्लस माइलेज निकाल के दे रही है तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा एडवांटेज रहने वाला है, साठ प्लस आपको माइलेज मिल जाता है। दूसरा इस गाड़ी की ओवरऑल प्राइसिंग, प्राइसिंग वाइज भी गाड़ी बहुत अच्छी है। अगर हम बात कर लें एक लाख पाँच में ड्रम मिल जाता है, एक लाख दस में डिस्क मिल जाता है, तो कहीं ना कहीं एक बहुत अच्छी बात है। Limited edition model company launch की थी, लेकिन उसको कंपनी ने अभी डिसकंटिन्यू कर दिया है होंडा एस पी का। उसके बाद थर्ड पॉइंट की बात करो, गाड़ी का इंजन बहुत ही बेहतरीन है। जी हाँ, होंडा का बहुत ही शानदार भरोसेमंद फाइव स्पीड गियर बॉक्स आपको इंजन देखने को मिल जाता है। तो इंजन वाइज आपको कोई भी इशू नहीं आता है, साइड स्टैंड का टॉप फीचर देखने को मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी बात इस गाड़ी की रहने वाली है। उसके साथ एक शानदार लुक देख सकते हो होंडा की, बहुत अच्छी यहाँ पे बैचिंग देखने को मिल जाती है। कलर कॉम्बिनेशन कंपनी चार से पाँच ऑफ को ऑफर करती है, तो जो आपको बेस्ट कलर कॉम्बिनेशन लगे आप उसका जा सकते हैं। कलर वाइज भी आपको बहुत बेहतर बेहतर इसमें कलर ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, तो कलर ऑप्शन वाइज भी आपको कोई दिक्कत परेशानी नहीं होने वाली है। उसके बाद अगर चौथे पॉइंट की हम इस गाड़ी की बात कर लें, चौथा पॉइंट इस गाड़ी का ओवरऑल परफॉर्मेंस होता है। परफॉर्मेंस वाइज भी गाड़ी बहुत ही बेहतर है, आपको लॉन्ग राइड पे भी जाना तो आप ले जा सकते हैं। बैक का टायर कंपनी अब आपको मोटा कर दिया है, तो कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं आएगी। तो अगर आप 2025 में प्लान कर रहे हैं इस गाड़ी को लेने का, तो बिल्कुल आप उस गाड़ी से स्विच कर सकते हैं। एक बहुत ही बेहतर शानदार ऑप्शन है एक सौ पच्चीस हिसाब से अगर हम बात कर लें तो बिल्कुल आप उस गाड़ी से जा सकते हैं। तो ये अठारह हज़ार किलोमीटर चलने के बाद हमारा क्या कुछ रिस्पॉन्स था, इंजन बहुत ही बेहतर अभी रिस्पॉन्स कर रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं आई है। अभी हमें बस एक जो इसका क्लच स्विच है वो चेंज करने की जरूरत पड़ी है। बाकी थोड़ी बहुत बैटरी वाइज इशू आ रही है कि हमने एक्स्ट्रा चीज़ें लगा दी हैं। तो आप एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, आ, आप कुछ भी एक्स्ट्रा चीज़ें ना लगवाइएगा, जैसे हमने ये एक्स्ट्रा हैंडल बार पीछे लाइट लगा दी है, तो ये चीज़ आप बिल्कुल नोटिस करिएगा। अगर आप गाड़ी लें तो एक्स्ट्रा कुछ ना लगाएं तो आपको ओवरऑल बैटरी का बहुत ही बेहतर रिस्पॉन्स मिलेगा। जो इसके पहले की मॉडल आती थी स्टार्टिंग में, उसकी बैटरी में बहुत इशूज़ आए थे, लेकिन अब जो कंपनी दो हज़ार बाईस तेईस में मॉडल आई उनकी बैटरी को कंपनी बहुत ही बेहतर इंप्रूव किया है। तो ओवरऑल जो रिस्पॉन्स है वो बहुत ही बेहतर निकल के आ रहा है। तो अगर आप प्लान कर रहे हैं तो बिल्कुल होंडा एस पी स्विच कर सकते हैं। एक बहुत ही बेहतर और शानदार कॉम्पैक्ट बाइक है वन ट्वेंटी फाइव सी सेगमेंट की। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर अगर पहले विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम रोजाना आप सभी के लेटेस्ट कंटेंट कवर करते हैं और आप सभी को बाइक और स्कूटर की दुनिया से अप टू डेट रखते हैं।